हर हर महादेव, राधे राधे। दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel निस्वार्थ ज्ञान पर। दोस्तों, नवरात्रि का सनातन धर्म में बहुत अधिक महत्व बताया गया है। इसे आध्यात्मिक जगत में शक्ति का पर्व माना जाता है। नवरात्रि में आदि शक्ति माँ durga के नौ रूपों की पूजा आराधना की जाती है। नवरात्रि से ही सृष्टि में महत्वपूर्ण बदलाव होना शुरू हो जाता है। प्रकृति का सुंदर रूप भी हमें देखने को मिलता है। माँ durga के स्वागत के लिए संसार का प्रत्येक प्राणी आतुर रहता है। इसी कारण से हम प्राणियों में भी माता की भक्ति का भाव देख सकते हैं। नवरात्रि में कुछ जीव जंतु ऐसे स्थान पर स्थलांतरित करते हैं जहां पर उन्हें मां की ऊर्जा आकर्षित करती है। दोस्तों, चींटियों को हिंदू धर्म के प्राचीन पुराणों में बहुत ही अधिक महत्व दिया गया है। अन्य साधारण कीटक बहुत कम समय में ही मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, किंतु चींटियां 30 वर्ष तक जीवित रह सकती है। चींटियों के अंदर अद्भुत शक्ति होती है। वे अपने वजन से 10 गुना अधिक वजन उठा सकती है। दोस्तों, चींटियां अपने आसपास के वातावरण में मौजूद हर प्रकार की ऊर्जा को महसूस कर सकती है। इसी कारण से ये किसी भी स्थान पर जाने से पहले उस स्थान पर मौजूद ऊर्जा के बारे में पता करती है। आपने देखा होगा कि चींटियां समूह में काम करती है। चींटियों से हम यह बात सीख सकते हैं, एक साथ मिलकर काम करने से बड़े से बड़े कार्य को सिद्ध किया जा सकता है। चींटियों में पहाड़ को भी खोदने की क्षमता होती है, इसीलिए चींटियों को कोई साधारण जीव समझना नहीं चाहिए। चींटियों के अंदर ऐसी बहुत सी विशेषताएं होती है जो मनुष्य के पास नहीं होती है। शास्त्रों में चींटियों को अत्यंत शुभ माना जाता है। चींटियों का संबंध एक तरफ भगवान विष्णु से है तो दूसरी ओर काली चींटियों का संबंध शनि देव से भी है। चींटियां मां लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय होती है। शास्त्रों के अनुसार अगर नवरात्रि में घर के अंदर चींटियां निकलती है तो ये आपके जीवन में होने वाली किसी शुभ या अशुभ घटना का संकेत देती है। दोस्तों, घरों में चींटियों का निकलना आम बात है, इसलिए अक्सर हम इसे सामान्य घटना समझकर इग्नोर कर देते हैं। लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इन चींटियों से शुभ और अशुभ घटनाओं का भी पता चलता है, खासकर जब ये किसी खास समय या त्योहार पर दिखाई दे। दोस्तों, यदि नवरात्रि के पवित्र दिनों में चींटियां आपके घर में एक कतार में दिखाई दे तो ये भविष्य में होने वाले कई शुभ संकेतों की ओर इशारा करती हैं। तो आइए दोस्तों, आपको बताते हैं कि ये शुभ या अशुभ कौन से संकेत है। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि हमारे आसपास घटने वाली घटनाओं से जुड़े संकेत कुछ समय पहले से ही मिलने लगते हैं। हमारे आसपास ऐसी घटनाएं घटने लगती हैं जिन्हें हम अक्सर अनदेखा कर देते हैं।
उसी घटना में से है चींटियों का निकलना। वैसे तो घरों में चींटियां निकलना आम बात होती है, इनका निकलना सुख समृद्धि के अलावा धन लाभ को भी दर्शाता है। अगर चींटियां चावलों के भरे बर्तन में से निकले तो यह आपके लिए शुभ है। ऐसा माना जाता है कि कुछ दिनों बाद ही धन वृद्धि का योग शुरू होने वाला है। इस स्थिति में व्यक्ति की आर्थिक स्थिति अच्छी होती है और जल्द ही मां durga आपके घर में धन संबंधी परेशानी दूर करने वाली है। काली चींटियां आपके घर में उत्तर दिशा से आती हैं तो आपके लिए बेहद शुभ संकेत है। वहीं दक्षिण दिशा से आ रही हो तो यह भी आपके लिए फायदेमंद ही होगा। अगर पूरब की दिशा से चींटियां आ रही हैं तो कोई सकारात्मक सूचना आपके घर आ सकती है। इसी तरह यदि पश्चिम दिशा से चींटियां आएंगी तो आपकी विदेश यात्रा के योग भी बन सकते हैं। अगर आपके घर में एक साथ समूह में चींटियां निकलती हैं तो इसका मतलब होता है कि ऐश्वर्य की वृद्धि होगी। आने वाले समय में आपको कोई अच्छी खबर भी मिलने वाली है। अगर चींटियां उस जगह से निकले जहां पर सोने से बनी चीजें रखी हैं तो आपको स्वर्ण से संबंधित लाभ मिलने वाले हैं। अगर चींटियां छत की ओर से निकल रही हैं तो यह भी काफी शुभ माना जाता है। इससे आपको आर्थिक लाभ मिलेगा। ऐसे में चींटियों को आटा या चीनी जरूर खिलाएं, ऐसा करना बहुत ही शुभ होता है। अगर लगातार घर में चींटियां निकलती है तो इसका अर्थ है कि आपके जीवन में कुछ अलग होने वाला है। लाल अथवा काले रंग की चींटियों का घर पर निकलना भी अलग-अलग संकेत देता है। चींटियां घर में घूमना एक अलौकिक घटना है। इसे सामान्य घटना समझकर दुर्लक्ष्य नहीं करना चाहिए। चींटियां दीवार पर ऊपर जा रही है अथवा नीचे जा रही है। चींटियां पानी पी रही है अथवा भोजन इकट्ठा कर रही है। इन सभी घटनाओं से विशेष संकेत मिलते हैं। ज्योतिष शास्त्र में भी चींटियों को महत्वपूर्ण स्थान है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चींटियों से धन की प्राप्ति तथा धन के खर्च से जुड़े कई प्रकार के संकेत मिलते हैं। इसी के साथ ही ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि चींटियों से जुड़े कुछ उपाय किए जाएं तो मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और उस व्यक्ति को सुख समृद्धि तथा ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। सबसे महत्वपूर्ण बात दोस्तों जान ले कि हमें चींटियों को कभी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। कुछ लोग चींटियों को पैर से रौंद देते हैं अथवा चीजों से कुचल देते हैं, लेकिन ऐसा करना बहुत ही अशुभ माना गया है। चींटियों को नुकसान पहुंचाकर हम अपने भाग्य को भी नष्ट कर डालते हैं। इसीलिए आप चींटियों से जुड़ी यह महत्वपूर्ण जानकारी और संकेत अवश्य जान ले। और ऐसे वह कौन से उपाय है जिन्हें करने से हमें धन की प्राप्ति होती है। तो आइए दोस्तों जान लेते हैं नवरात्रि में चींटियों से जुड़े कौन से महत्वपूर्ण संकेत हमें मिलते हैं।
सबसे पहली बात है काली चींटियों का घर पर आना। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नवरात्रि में काली चींटियों का घर पर आना बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। अगर आपके घर में काले रंग की चींटियां वास करती है तो यह आपके परिवार के लोगों के व्यवहार को भी दर्शाता है। आपके घर में ऐसे लोग रहते हैं जो परोपकार करने वाले और सभी पर दया करने वाले हैं। काली चींटियों का घर पर निकलना यह दर्शाता है कि आपके घर में सुख ऐश्वर्य आने वाला है। आपके घर में भगवान विष्णु निवास कर रहे हैं। अगर काली चींटियां आपके घर में एक गोल घेरा बनाकर घूम रही है तो समझ लेना चाहिए कि आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन हो चुका है। आपके घर की आर्थिक स्थिति में काफी सुधार होगा। आपको कहीं से बहुत अधिक धन की प्राप्ति हो सकती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार काली चींटियों को अन्न खिलाना बहुत शुभ होता है। घर में अगर चींटियां दीवार पर ऊपर जाती हुई दिखाई दे तो आप विकास और प्रगति करेंगे, और यदि चींटियां नीचे की तरफ जाती हुई दिखाई देती है तो आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। नवरात्रि के दौरान अगर आपके घर पर कबूतर आते हैं तो इसे भी शास्त्रों में शुभ संकेत समझना चाहिए। नवरात्रि में कबूतर घर पर आने से पति पत्नी का रिश्ता मजबूत होता है और दोनों के बीच प्रेम विश्वास बढ़ता है। नवरात्रि में द्वार पर गाय का आना भी शुभ संकेत समझना चाहिए। गाय को रोटी खिलाकर उनसे आशीर्वाद ग्रहण करना चाहिए। नवरात्रि में अगर द्वार पर कोई कन्या आती है तो यह एक शुभ संकेत है। उस कन्या को माता का रूप मानकर उसे वस्त्र आदि दान करना चाहिए। इससे मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से नवरात्रि में चींटियों के घर पर आने से विविध प्रकार के संकेत मिलते हैं। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक एंड शेयर करके कमेंट बॉक्स में जय मां दुर्गे अवश्य लिखें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।